ये शायद मेरे चैनल का सबसे रिक्वेस्टेड वीडियो था कि CFA level 1 के ऊपर एक पूरा गाइड बनाना कि वो क्या होता है, कैसे होता है, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन। तो आज फाइनली मैंने ये वीडियो बना दिया है। थोड़ा टाइम लग गया, I am very sorry, लेकिन फटाफट शुरू करते हैं। इस वीडियो को मैंने ऐसे स्ट्रक्चर किया है जहां पर मैं कुछ की सवालों का जवाब आंसर करूंगा ताकि आप सबका फायदा हो। ये सारे सवाल आप ही ने मुझसे पूछे हैं, सो लेट्स बिगिन। प्रिपरेशन कैसे करनी है, सबसे सही स्ट्रैटेजी क्या होती है, मैंने कैसे 90 percentile का स्कोर लाया, हर एक चीज इस वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहला सवाल, CFA level 1 exam किसने देनी चाहिए? सबसे ज्यादा कॉमन सवाल है कि मैं ये डिग्री में पढ़ रहा हूं, मैं ये एग्जाम दूं या नहीं। देखिए, अगर आप फाइनेंशियल सर्विसेज इंडस्ट्री में एक जनरलिस्ट रोल लेना पसंद करते हैं या फिर आपको एसेट मैनेजमेंट में काम करना है, क्रेडिट रेटिंग्स में काम करना है, आपको एक एनालिस्ट बनना है या फिर आपको एक फंड मैनेजर बनना है, तो CFA आपके लिए सही होगा। मेन सवाल ये होता है कि ये सीए या फिर एमबीए से अलग कैसे है। अब इस पर मैंने एक बहुत ही डिटेल्ड वीडियो बनाया है, आप चाहो तो देख सकते हो, लेकिन यहां पर शॉर्ट में बताता हूं। सीए जो होता है वो एक अकाउंटिंग फोकस्ड कोर्स होता है और एमबीए जो होता है वो एक मैनेजमेंट फोकस्ड कोर्स होता है। CFA on the other hand purely investment industry के अराउंड फोकस्ड होता है। जैसे अगर आपका इंटरेस्ट लोगों के या फिर कंपनीज के पैसे मैनेज करने के अराउंड आता है तो CFA would be perfect for you. लेकिन मैनेजमेंट पर्सपेक्टिव से एमबीए होता है और अकाउंटिंग पर्सपेक्टिव से सीए। तो ये तीनों जो कोर्सेज है वो काफी ज्यादा अलग है। लेकिन अगर मैं एक अम्ब्रेला टर्म यूज करूं तो वो सारे जो लोग कहते हैं कि मुझे फाइनेंशियल सर्विसेज में काम करना है, मुझे स्टॉक मार्केट में एक करियर चाहिए, तो ऐसे लोगों के लिए CFA एकदम परफेक्ट कोर्स होता है, क्योंकि ये जो कोर्स है वो एक ऐसा कोर्स है जिसको इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में एक गोल्ड स्टैंडर्ड माना जाता है। फिर दूसरा सवाल ये था कि मैं CFA चार्टर होल्डर कैसे बन सकता हूं, नाम के आगे CFA कैसे लगाना है। इस पर भी एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है, अगर चाहो तो वो देख सकते हो। यहां पर शॉर्ट में बताऊं तो सिंपल होता है, आपको तीनों एग्जाम्स पास करनी है, रेलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस लेना है, उसके बाद मेंबरशिप के लिए अप्लाई करना है और आप अपने नाम के आगे CFA लगा सकते हो। करंटली पूरी दुनिया में सिर्फ 2 लाख एक्टिव चार्टर होल्डर्स है, जिसमें से तुम्हारा भाई भी एक है। तीसरा एक और बहुत ही ज्यादा कॉमन सवाल यह था कि मैं Level 1 की तैयारी कब शुरू करूं। देखिए, रिसेंटली cfa institute ने एलिजिबिलिटी की रिक्वायरमेंट को थोड़ा चेंज कर दिया है आपके फायदे के लिए। जब मैंने Level 1 किया था तब आपको Level 1 की रजिस्ट्रेशन करने एक फाइनल ईयर स्टूडेंट होना होता है मिनिमम, या फिर आपके पास बैचलर्स डिग्री है या फिर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है। अब उन्होंने क्या किया है, अगर आप अपनी ग्रेजुएशन डेट के 23 मंथ्स के पहले रजिस्टर करते हो तो आप Level 1 भी दे सकते हो। मान लो आपकी ग्रेजुएशन डेट 1 जनवरी 2024 है तो आप फरवरी 2022 में ही रजिस्टर कर सकते हो फॉर द Level 1 Exam. तो आप अपने बैचलर्स के साथ साथ CFA कर सकते हो, या फिर एक और चीज होती है जो बहुत से लोग करते हैं, जो है मास्टर्स के साथ CFA करना, ताकि जैसे आपकी मास्टर्स डिग्री खत्म होती है तब आपको CFA का डेजिग्नेशन भी मिल जाता है, आपके पास एक बेटर प्रोफाइल बन जाता है। अगर आप ऐसे लोगों में से हैं जो करंटली मास्टर्स डिग्री या फिर एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री करने की सोच रहे हैं तो you can check out MIT World Peace University. अब ब्रांड प्रमोशन हो ही रहा है, ज्यादातर क्रिएटर्स क्या करेंगे, आपको यूनिवर्सिटी के बारे में कुछ जेनेरिक चीजें बताएंगे और प्रमोशन खत्म कर देंगे। लेकिन तुम्हारा भाई अलग है, मैं लिटरली मुंबई से पुणे गया इस यूनिवर्सिटी को चेक करने आपके लिए। और मैंने उस यूनिवर्सिटी में जो सारी चीजें देखी, इन्होंने मुझे हैरान कर दिया, बिकॉज जब मैंने अपनी कॉलेज डिग्री खत्म की थी तब ऐसा बिल्कुल नहीं था। यहाँ पर पिचहत्तर हजार से भी ज्यादा स्टूडेंट्स पढ़ चुके हैं who were able to choose between 150 plus programs that are spread across 12 schools and 32 departments. In fact पूरे एशिया में सिर्फ एक सब सी लैब एग्जिस्ट करती है जो इस यूनिवर्सिटी में। कैंपस का कल्चर माइंड ब्लोइंग था और ये चीज मैंने पता की कुछ स्टूडेंट्स के साथ रैंडम कॉन्वर्सेशंस करके। उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ पर क्लासेस में बिल्कुल भी बोर नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर जो सारी टॉप फैकल्टी होती है वही आकर पढ़ाती है और आपके जो सारे लेक्चर्स है उसके 20% लेक्चर्स इंटरनेशनल फैकल्टी और इंडस्ट्री के लीडिंग एक्सपर्ट्स पढ़ाते हैं। इन्होंने प्रैक्टिकल लर्निंग पे बहुत ज्यादा एम्फेसिस दिया है, इसके लिए इनके बार-बार फील्ड ट्रिप्स होते हैं और जो सारे लेक्चरर्स आके पढ़ाते हैं वो आपको ऐसे सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं जिनमें उनका हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है। ऐसा नहीं कि सिर्फ बुक से देख के आपको पढ़ा दिया। एंड डिपेंडिंग ऑन आपको कौन सी चीजें पसंद है, यहाँ पर बहुत सारी अलग-अलग स्टूडेंट कमिटीज है जहां पर आप बाकी लोगों के साथ मिलकर नई चीजें ट्राई कर सकते हो। आपको पॉडकास्ट बनाना है, कंटेंट क्रिएटर बनना है या फिर रोबोट्स बनाने हैं, हर एक चीज यहाँ पर हो रही थी। एंड I know कि हर एक स्टूडेंट के दिमाग में ये मेन सवाल होता है कि अगर मैं यहाँ पर पढ़ाई करता हूं तो मुझे नौकरी कैसी मिलेगी। वो चीज भी यहाँ पर सॉर्टेड है, क्योंकि यहाँ पर प्लेसमेंट्स की बात करें तो अमेजॉन, ओरेकल, बार्कलेज और डॉयचे बैंक जैसी कंपनीज आती हैं। With more than 1600 recruiters across 600 industries, इस यूनिवर्सिटी में जो हाईएस्ट पैकेज ऑफर हुआ था वो था 51.36 लाख पर एनम। इसी के साथ यूनिवर्सिटी का 50 करोड़ का स्टार्टअप कॉर्पस है with regular startup events for networking and fund raising every single year. और जैसा कि आप जानते हैं कि एजुकेशन का कॉस्ट भी बढ़ता जा रहा है दिन बर दिन, इसलिए इस एजुकेशन को आपके लिए एक्सेसिबल रखने यूनिवर्सिटी हर साल 50 करोड़ रुपए की स्कॉलरशिप्स देती है। एंड लास्टली अगर आप एक प्रोस्पेक्टिव एमबीए कैंडिडेट हो तो आपको पता होना चाहिए कि इनकी एमबीए एडमिशंस की डेडलाइन है 17 दिसंबर 2023। तो अगर आपके करंटली पढ़ाई करने के प्लान्स है तो be sure to check out MIT World Peace University with the link in the description. अब चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं और preparation strategy की बात करते हैं। Level 1 में आइडियल प्रेप स्ट्रेटेजी कैसे होती है, मैंने 90 percentile का स्कोर लाने क्या किया था। देखिए एक चीज है जो मैं आपको बता सकता हूं कि आपने फॉर श्योर करना चाहिए, दैट इज वो सारे जो सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपके लिए पूरी तरह से नए हैं, इनसे शुरुआत करना, क्योंकि इनसे दो चीजें होंगी। एक तो आपके वो सारे सब्जेक्ट्स कवर हो जाएंगे which would be a very good thing, और दूसरी चीज आपको समझ आएगा कि आपने Level 1 Exam को अंडर एस्टिमेट नहीं करना है। अक्सर क्या होता है, कैंडिडेट सोचते हैं कि Level 1 मतलब क्या है यार, सबसे पहली एग्जाम है मतलब आसान ही होगी और ऊपर से एमसीक्यू है, फिर क्या टेंशन। यहीं पर प्रॉब्लम होता है क्योंकि यहां पर आपको 10 सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं और इनके एमसीक्यूज को आंसर करना है, एंड एक साथ 10 सब्जेक्ट्स एक ही दिन पे अटेम्प्ट करना ये बिल्कुल कोई हलवे का काम नहीं है। अब मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूं तो एक सब्जेक्ट होता है कॉल्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस। ये आपको बताता है कि जब एक कंपनी अपने क्वार्टरली या एनुअल रिजल्ट्स रिलीज करती है तो उनके जो सारे स्टेटमेंट्स हैं इनको कैसे एनालाइज करना है, ये आप कैसे पता कर सकते हो कि ये स्टेटमेंट्स अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं, इन स्टेटमेंट्स में जो अकाउंटिंग के मेथड्स यूज किए गए हैं ये फेयरली यूज किए गए हैं या नहीं। अगर एक कंपनी मैन्युफैक्चरिंग में ऑपरेट करती है लेकिन उनके अकाउंटिंग बिहेवियर्स मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स जैसे नहीं रहे तो ये सारी चीजें कैसे पता करनी होती है वो आपको ये सब्जेक्ट बताता है। अब मेरे केस की बात करें तो मेरा बैकग्राउंड इकोनॉमिक्स का था, ये सब्जेक्ट मेरे लिए काफी नया है और मैंने ये सबसे पहले नहीं किया, which I feel was a mistake. अब ऐसा हो सकता है कि आप अकाउंटिंग से हो तो आपके लिए एफएसए जो होगा वो बहुत आसान जाएगा। बोलने का ये मतलब है कि जो सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपके लिए पूरी तरह नए हैं, मतलब इनको देख के लगता है कि यार ये नाम तो मैं पहली बार सुन रहा हूं, तो ऐसे सब्जेक्ट्स आपने पहले कवर करने हैं। अक्सर ये होता है कि हमको स्टॉक्स के बारे में थोड़ा बहुत पता होता है तो इक्विटी वाला सब्जेक्ट आसानी से निकल जाता है, लेकिन ये सेम चीज फिक्स्ड इनकम के केस में नहीं होती क्योंकि वो नई चीजें हैं। बॉटम लाइन ये है कि नए सब्जेक्ट्स के साथ शुरुआत करना। प्रिपरेशन में दूसरी चीज अगर मैं आपको बोलूं तो quantitative methods, portfolio management, fixed income और डेरिवेटिव्स, इसको ग्रुप करके पढ़ना, क्योंकि यहां पर बहुत सारे सम्स होते हैं। और अगर आपको एक बार अच्छे से टाइम वैल्यू और डिस्काउंटिंग जैसे कॉन्सेप्ट समझ आ गए तो आप उनको इन चारों सब्जेक्ट्स में अच्छी तरह से डे वन से ही अप्लाई कर सकते हो और जो सारे कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो इंटरकनेक्टेड होते हैं इनको अच्छे से अपने दिमाग में विजुअलाइज कर सकते हो। और lastly economics, corporate finance, alternative investments और एथिक्स, इनको आप अपने फाइनल स्टडी ग्रुप में रख सकते हो एंड में पढ़ने, क्योंकि ये सारे सब्जेक्ट्स जो है वो ज्यादातर थियरी हेवी है। अब एक और चीज जो आप कर सकते हो, depending on your strengths and preferences, आप डिसाइड कर सकते हो कि इन ग्रुप्स में से आपको पहले क्या करना है। अब मेरा ऐसा बैकग्राउंड था कि मैथ्स मेरे लिए लिटरली बाएं हाथ का खेल था, मतलब टेंथ स्टैंडर्ड के बाद भी मैंने जो सारी पढ़ाई की मैंने मैथ्स उसमें नहीं छोड़ा था। इसलिए क्या हुआ, मैंने क्वांटिटेटिव वाला ग्रुप पहले अप्रोच किया और वो मेरे लिए काफी फटाफट निकल गया। So now that I look back I feel like मैंने सारे थियरी वाले सब्जेक्ट्स पहले कर लेने चाहिए थे क्योंकि ये मेरे लिए नए थे and I could have kept the quantitative side of things for the end. So ये पूरी तरह आपके पर्सनल प्रेफरेंस पे मैटर करेगा कि आपने कौन सी चीजें पहले करनी है। अब रही बात कितने देर पढ़ाई करनी है, ये सबसे कंट्रोवर्शियल सवाल है। cfa institute कहता है कि ऑन एवरेज जो बच्चा पास करता है वो 300 घंटे पढ़ाई करता है मिनिमम। एक सीक्रेट आपको बताता हूं, प्लीज इस नंबर को फेस वैल्यू पर मत लेना, क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं जो बहुत स्मार्ट होते हैं, 100 घंटे पढ़ाई करके पास कर लेते हैं, लेकिन कुछ बच्चे होते हैं जो 500 घंटे पढ़ाई करने के बाद भी पास नहीं कर पाते। एंड ये इसलिए नहीं क्योंकि ये बच्चे स्मार्ट नहीं है, उनके लर्निंग के मेथड्स अलग हो सकते हैं। इसलिए आपको फिगर आउट करना है कि आपके लर्निंग का पेस कितना है, आप कितने जल्दी कॉन्सेप्ट समझ पा रहे हो और उन्हें अप्लाई कर पा रहे हो। तो इस साइड पे एक एडवाइस आपको मैं दे सकता हूं जो है कि टाइम आपने उतना देना है जितना आपके हिसाब से आपको लगता है मेरे लिए सही है। और ये आप तब कर पाओगे जब आप एग्जाम की प्रिपरेशन जल्दी शुरू करते हो। अगर आपकी एग्जाम नवंबर में है तो उसकी पढ़ाई अक्टूबर में आपने नहीं शुरू करनी, आपने एटलीस्ट जैन या फेब से शुरू करनी है। स्कूल और कॉलेज में हमें एक बहुत बेकार आदत होती है, अगर एक टॉपिक समझ नहीं आ रहा तो चलो इसे ऑप्शन में रख लेते हैं, या फिर अगर टाइम कम पड़ रहा है तो चलो देख लेते हैं।
ये चीज आपने CFA के exam में नहीं करनी। अगर मैंने ये चीज की होती तो मुझे 90 percentile का स्कोर नहीं आता। ये एक ऐसी exam है जहां पे आपको हर एक चीज अटेम्प्ट करनी है and you have to make sure that ऐसी कोई चीज नहीं है जो छूट गई है। क्योंकि अब मैं आपको एक रियलिटी चेक देने वाला हूं। आपको 10 सब्जेक्ट्स का पेपर एक दिन में लिखना है और इस एक दिन में रफली 180 एमसीक्यूज है। तो आप ही मुझे बताइए कि एक एक सब्जेक्ट में जो सारे टॉपिक्स आपको एक्सप्लेन किए गए हैं इनके लिए कितने क्वेश्चंस आएंगे। आपको एट मैक्स हर एक कॉन्सेप्ट के लिए एक सवाल आ सकता है पूरी exam में, कभी-कभी वो भी नहीं। तो अगर आप ऐसे ही 2-3 कॉन्सेप्ट्स ऑप्शन में रख देते हो तो आपके वो सारे मार्क्स निकल जाएंगे। और ये एक ऐसी exam है जिसमें पासिंग स्कोर जो होता है वो रफली 70% के अराउंड हवर करता है। अब पासिंग स्कोर तो cfa institute कभी रिलीज नहीं करती, लेकिन ये जो नंबर मैं आपको बता रहा हूं वो है बेस्ड ऑन एस्टिमेट्स। तो अगर आपको 100 में से 70 क्वेश्चंस राइट आंसर करने हैं तो सेफ साइड के लिए हम मान लेते हैं कि आप 75 से 80 टारगेट करते हो। आपको लगता है ऑप्शन रख के होने वाला है। एक और चीज जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा स्ट्रेटेजाइज करने, that is एक फॉर्मूला चीट शीट बना के रखना। चीट शीट का यह मतलब होता है कि आप फॉर्मूला की एक शीट खुद से बनाते हो जिसमें आप फॉर्मूला इस तरह लिखते हो जो आपको अच्छी तरह से याद रहते हैं। ऐसा हो सकता है कि आप दो फॉर्मूला को साथ में लिख के उसे बेटर याद रख पाते हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि आप फॉर्मूला के लिए कोई शॉर्ट फॉर्म बनाते हो जो आपके दिमाग में अच्छी तरह से रहता है। ये आपको तब मालूम पड़ेगा जब आप वो सारे फॉर्मूले लिख के निकालते हो। फॉर कॉन्टेक्स्ट, पूरी exam में 100 से भी ज्यादा फॉर्मूले हैं। And now coming to the last part, that is study material और इसका कितना खर्चा आता है। बहुत से लोग मुझे बता रहे थे कि भैया आपने अपने पुराने वीडियो में बताया कि आप श्वेजर नोट्स यूज कर सकते हो, लेकिन श्वेजर नोट्स का जो सब्सक्रिप्शन है वो 1000 से 1200 डॉलर का है। इतना महंगा, वो भी स्टडी मटेरियल का? नहीं, आपको श्वेजर नोट्स अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पर भी मिलते हैं। इनफैक्ट आपको बहुत से भारत के बुक स्टोर्स में भी मिल जाएंगे और पूरा जो सेट होता है 6 बुक्स का along with 2 books for mock exams, ये आपको सिर्फ 3000 रुपए या उससे नीचे में मिलते हैं। जो श्वेजर की वेबसाइट पे प्राइस आपको दिखता है वो एक ऑनलाइन लर्निंग इकोसिस्टम का मिलाकर दिया जाता है जिसमें वीडियो लेक्चर्स भी होते हैं। अगर आप ये चीज प्रेफर करते हो तो ऑब्वियसली ले सकते हो, लेकिन जो चीज मैं आपको बता रहा था वो सिर्फ बुक्स थे। देखिए, cfa institute तो स्टडी मटेरियल रिलीज करता ही है जिसके पीडीएफ की एक्सेस आपको रजिस्ट्रेशन के बाद दी जाती है, लेकिन अगर आपको फिजिकल बुक्स चाहिए तो अगेन वो अमेजॉन पे 2 से 3 हजार रुपए में मिल जाते हैं। अब cfa के जो सारे बुक्स होते हैं वो बहुत बड़े और हैवी होते हैं, उनकी लैंग्वेज भी थोड़ी और टेक्निकल होती है, लेकिन अगर आपको इन बुक्स से सीखना है तो आप कर सकते हो। ये मेरे हिसाब से सबसे स्ट्रेट फॉरवर्ड और बेस्ट तरीका है। इन बुक से सीखना आपको थोड़ा टाइम लगेगा, इसकी अंडरस्टैंडिंग भी थोड़ी कॉम्प्लेक्स होगी, लेकिन आप डायरेक्टली सोर्स से सीख रहे हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि इन बुक्स के बिना पढ़ाई नहीं हो सकती। मैंने श्वेजर नोट्स अमेजॉन से लिए हुए 2 से 3 हजार रुपए वाले, उसमें से पढ़ाई की थी एंड वो मेरे लिए वर्क कर गया। उसी के साथ मेरे Level 1 के समय मैंने प्रोफेसर मार्क मेल्ड्रम के ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स लिए थे जो रिकॉर्डेड थे, ये कोई लाइव क्लासेस नहीं थे और इसका कॉस्ट रफली तीस हजार रुपए आता है एक लेवल का। अगर आप चाहो तो इस रूट से भी जा सकते हो, या फिर अगर आपको चाहिए तो आप कोचिंग के रूट से जा सकते हो, जो सबसे एक्सपेंसिव लेकिन सबसे स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका होता है, जहां पे आप एक क्लासरूम में बैठते हो और एक बंदा आपको सिखाता है। अब कौन सा कोचिंग लेना है, कौन से प्रोवाइडर के पास जाएं, किसके रिकॉर्डेड लेक्चर्स ले, ये तो मैं आपको पर्सनली नहीं बता सकता क्योंकि ये चीज आपने खुद ने डिसाइड करनी है और मैं किसी एक स्पेसिफिक प्रोवाइडर को रिकमेंड नहीं कर रहा। मैंने मार्क मेल्ड्रम का नाम इसलिए लिया क्योंकि वो चीज मैंने खुद ने ट्राई की थी, लेकिन आई हैव नो आइडिया कि बाकी के प्रोवाइडर्स कैसे हैं। मेरा एक्सपीरियंस इनके साथ अच्छा था। So with that I hope आपको लेवल वन के बारे में कंप्लीट आइडिया मिल गई। अगर आपके कोई भी और डाउट्स है तो उन्हें कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। I will try my best to reply to each and every one of them. अगर आपको इस वीडियो से किसी भी तरह की वैल्यू मिलती है तो प्लीज इसे अपने सारे CFA एस्पिरेंट दोस्तों के साथ शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं ऐसे high effort high value videos आपके लिए बनाता रहता हूँ।